Hello friends, my name is KAJAL और आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल पर। और आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं UP DELED 1st semester subject math, ठीक है। और हम इकाई सेवन डिस्कस कर रहे हैं जिसका नाम है प्रतिशत का अर्थ तथा संकेत तथा प्रतिशत का ज्ञात करना। ये हमने पूरा इस जो चैप्टर में है पूरा डिस्कस कर लिया है। मूल्यांकन के कुछ प्रश्न शेष रह चुके थे जो आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। अगर आपने प्रीवियस वीडियोस नहीं देखे हैं तो आप सभी को प्लेलिस्ट का लिंक कमेंट्स बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहां से जाकर देख सकते हो, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने फ्रेंड्स मित्र को शेयर कर दीजिए। चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, जैसे कि हमने यहाँ तक डिस्कस किया था, ठीक है, चार से हमसे आ, मतलब कि शुरू करना था कि आपका सबसे पहला प्रश्न यही है कि चार प्रश्न की कितना होगा, यानी 500 का 75% कितना होगा, ये आंसर आपसे भी करना है। तो फ्रेंड देखिए, यहाँ पे 500 का 75% क्या होगा, तो 500, ठीक है, इंटू ट्वेंटी फाइव परसेंट हटेगा, नीचे हंड्रेड आएगा, जीरो से जीरो कट जाएगा। उसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पे 75 का मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है। तो 75 का अगर हम मल्टीप्लाई करते हैं तो यहाँ पे आपका फाइव आ जाएगा, ठीक है, और फिर आपका यहाँ पे पैंतीस, छत्तीस, सैंतीस, ठीक है। तो इस तरीके से तीन सौ पचहत्तर इसका राइट आंसर आ जाएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपका पाँच सौ का पचहत्तर परसेंट कितना होगा, तो तीन सौ पचहत्तर, ठीक है। अब देखिए अगला आपका प्रश्न है कि बहुत ही महत्वपूर्ण है, ऐसे ही प्रश्न आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे। आपका प्रश्न है कि अजय ने बाजार से तीन दर्जन केले खरीदे, ठीक है, यानी अजय ने बाजार से कितने केले खरीदे, तो तीन दर्जन, ठीक है, तीन दर्जन यहाँ पे केले खरीदे। तो तीन दर्जन कितना होता है, तो यानी आपका थर्टी सिक्स हो जाएगा, यानी आपका एक दर्जन में कितना होता है, तो बारह होता है। उसी प्रकार अगर तीन दर्जन खरीदेंगे तो कितना होगा, छत्तीस होगा, ठीक है, छत्तीस उसने खरीद लिया। अब यहाँ ये कह रहा है कि यदि बीस परसेंट केला खराब निकल गया तो शेष अच्छे बचे केलों की संख्या ज्ञात कीजिए। यानी छत्तीस तो केले हैं, उसमें से क्या हुआ कि बीस परसेंट जो केला था वो खराब हो चुका है। तो अब यहाँ ये बताना है कि जो केलों की आ, जो जितने भी केले बचे हैं उसकी संख्या कितनी है। तो फ्रेंड देखिए, इसको अगर हम लगाएं तो यहाँ पे आपका कुल केला कितना है? छत्तीस। तो हम छत्तीस का बीस परसेंट पहले निकालेंगे, ठीक है। कितना? छत्तीस का बीस परसेंट। तो छत्तीस का मतलब गुणा बीस परसेंट हटेगा नीचे हंड्रेड, ठीक है। यहाँ पे आपका आ, एक जीरो से एक जीरो, सॉरी हाँ एक जीरो से एक जीरो कट जाएगा, दो पचे दस, ठीक है। और उसके बाद ये दो से कटेगा, दो एकम दो, और दो तीन में से दो जाएगा एक, और दो अठे सोलह, ठीक है। अब देखिए हम अठारह का दो में मल्टीप्लाई करेंगे तो अठारह में दो का मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें छत्तीस प्राप्त होगा, ठीक है, छत्तीस और डिवाइड में फाइव। अब छत्तीस का हम भाग देंगे, ठीक है, छत्तीस का अगर हम भाग देते हैं यहाँ पे तो आपका आ जाएगा, यहाँ पे हम पाँच यानी पैंतीस आ जाएगा, ठीक है। पाँच सत्ते क्या होता है पैंतीस, तो पाँच, यहाँ सेवन, यहाँ पे एक और एक जीरो लेंगे तो सेवन पॉइंट और दो, पाँच दूनी के दस, यानी सेवन पॉइंट टू कितना केले उसका पूरा ख़त्म किया है, तो सेवन पॉइंट टू जो केले थे वो क्या है, खराब हो चुके हैं, यानी बीस परसेंट जो केले हैं खराब हो चुके हैं। तो बीस परसेंट कितना है, सेवन पॉइंट टू। तो बस सिंपल कुछ नहीं करना है, इसको घटा देना है। छत्तीस केले हैं उसमें से सेवन पॉइंट टू घटा देना है, तो छत्तीस है, ठीक है। जब छत्तीस है तो हम एक पॉइंट ले लेंगे क्योंकि जीरो हम यहाँ बढ़ा लेंगे। उसके बाद आपका क्या है, सेवन पॉइंट टू, ठीक है। दस में से जीरो में से दो तो जाएगा नहीं, तो हम छः से एक ले लेंगे तो दस में से दो जाएगा तो कितना होगा, आठ पॉइंट, यहाँ कितना बचा, यहाँ आपका फाइव बचेगा, ठीक है। तो फाइव में से सेवन नहीं जाएगा तो पंद्रह में से सात जाएगा तो आठ, और यहाँ कितना बचा, दो, तो हम यहाँ दो लिखेंगे। यानी जो अजय के पास केले जो बचे हैं, जो अच्छे केलों की संख्या है वो कितना है, तो अट्ठाईस दशमलव आठ परसेंट केले हैं, ठीक है। अगर आप 28 में सेवन पॉइंट को ऐड करते हो तो आपका 36 आ जाएगा, ठीक है। जैसे देखिए आपका 28 है, 28.8 है, ठीक है, और 7.2 हो जाएगा। आठ दो कितना होता है, तो दस, दस का जीरो लिखेंगे, ठीक है, हासिल एक पॉइंट सात और आठ कितना होता है, तो सात आठ आपका यहाँ पे आ, होगा आपका पंद्रह, ठीक है। पंद्रह और एक हम इसमें ऐड करेंगे तो आपका सिक्स हो जाएगा, ठीक है, हासिल एक, दो और एक तीन कितना होता है, दो और एक तीन, तो आप देख सकते हो छत्तीस पॉइंट जीरो, यानी अब जीरो के बाद कोई अंक नहीं है तो छत्तीस केले आ गए। तो फ्रेंड्स आप सभी का आंसर बिल्कुल सही है, यानी जो इसका आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा अट्ठाईस दशमलव आठ, अट्ठाईस दशमलव आठ केले उसके पास शेष अच्छे केले बचे हैं।
फ्रेंड्स, मैं बहुत ही विस्तार तरीके से, क्योंकि बहुत सारे मैक्सिमम स्टूडेंट बहुत ही आसानी के साथ बता सकते हो, लेकिन मैक्सिमम ऐसे भी स्टूडेंट होंगे जिनको थोड़ी परेशानी होती है, तो इसलिए मैं बहुत ही विस्तार से बता रही हूँ, ठीक है। अब देखिए अगला आपका प्रश्न है कि एक बाग में तीस परसेंट पेड़ जामुन के हैं, ठीक है, और जितने भी हैं यानी तीस तीस परसेंट, यानी मान लो कि आप सौ परसेंट है, कुछ भी सौ परसेंट है, उसमें से तीस परसेंट क्या है आपका पेड़ जामुन का है, तो कितना बचेगा? सौ में से अगर आप तीस घटाएंगे तो कितना बचेगा? तो वो आपका बचेगा यहाँ पे सत्तर, ठीक है, यानी आपका सत्तर परसेंट। और भी देखते हैं, तो जैसे कि यहाँ बोला प्रश्न में कि एक बाग में तीस परसेंट पेड़ जामुन के हैं, शेष आम के हैं। यदि बाग में पेड़ों की कुल संख्या 600 हो तो आम की पेड़ों की संख्या कितनी होगी? देखिए फ्रेंड, बहुत ही इजी है और आप इसको आसानी के साथ लगा सकते हो, है ना। तो देखिए सबसे पहले तो क्या कहा है कि आ, यहाँ पे कि जो पेड़ जामुन के हैं वो कितने हैं, तीस परसेंट। तो हम क्या करेंगे, सिंपल 600 का तीस परसेंट निकाल देंगे, ठीक है, और उसके बाद जितना शेष बचता है वो आम का हो जाएगा। बहुत ईजी है, ठीक है। तो 600 का अगर हम तीन सौ तीस परसेंट निकालते हैं तो 600 गुणे तीस परसेंट हटेगा तो नीचे हंड्रेड आ जाएगा, जीरो से जीरो कट जाएगा, ठीक है। छः का मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो छः का मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पे आपका हो जाएगा, आ, यहाँ पे हो जाएगा आपका अट्ठारह और एक यहाँ जीरो ले लेंगे, यानी एक सौ अस्सी क्या है आपके पेड़ जामुन के हैं, ठीक है। एक सौ अस्सी जो पेड़ है वो जामुन के हैं। तो अब हम क्या करेंगे, एक सौ पेड़ जब जामुन के हैं तो हम क्या करेंगे, छह सौ में से एक सौ अस्सी को घटा देंगे। छह सौ एक सौ अस्सी को अगर हम घटाते हैं तो यहाँ पे आपका जीरो आएगा, ठीक है। दस में से आठ जाएगा तो दो और पाँच में से एक जाएगा तो चार सौ बीस जो है वो आम के पेड़ है। क्या हमारा इस तरीके से क्वेश्चन सही है? तो इसकी अब हम जांच करेंगे चार सौ बीस सही है कि नहीं। तो जैसे कि तीस परसेंट पेड़ जामुन के हैं तो ऐसे हम परसेंट तो सत्तर परसेंट हो जाएगा। तो छः सौ का अगर हम सत्तर परसेंट निकालेंगे तो ये आपका सत्तर परसेंट नीचे यहाँ जीरो से जीरो कट जाएगा और छः का मल्टीप्लाई सात में करेंगे तो फोर्टी टू और यहाँ एक जीरो लिखेंगे तो बिल्कुल सही है चार सौ बीस। तो फ्रेंड बहुत सारे मेथड है, आप कई तरीके से लगा सकते हो, ठीक है, लेकिन आंसर सही होना चाहिए। तो आप इस तरीके से भी लगा सकते हो। तो फ्रेंड्स आपका आंसर जो होगा, यहाँ पूछ रहा है कि तो आम को आ, आम के पेड़ों की संख्या कितनी होगी, तो यहाँ पे चार सौ बीस इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए अगला आपका प्रश्न है कि बहुत महत्वपूर्ण है कि एक शिविर में 400 सैनिक थे, ठीक है। अब 400 सैनिक थे, उसमें 40 सैनिक और आ गए, तो सैनिकों में कितने प्रतिशत की वृद्धि हो गई, ठीक है। यानी अगर हम सिंपल ये प्रश्न क्या पूछ रहा है कि 400 में से 40 कितना परसेंट है, यही ना, मतलब कि 40 आ गए तो कितना इसका प्रतिशत बढ़ गया, सिंपल। तो आप सभी को पता है कि अगर इस तरीके से प्रश्न पूछे जाते हैं कि 100 में से पाँच कितने परसेंट है, 80 में से साठ कितने परसेंट है, 60 में से 60 कितने परसेंट है, तो इस तरीके के अगर आपको सवाल पूछे तो किस तरीके से लगाना है। देखिए यहाँ पूछ रहा है कि 400 सैनिक थे, उसमें और 40 सैनिक आ गए, तो जो सैनिक आए हैं उनका प्रतिशत बताना है, ठीक है। तो इस तरीके के सवाल देखिए क्या करना है, यहाँ पे आपका 400 हम बटे नीचे में लिखेंगे, ठीक है, और यहाँ पे 40 और यहाँ पे मल्टीप्लाई 100, तो जीरो से जीरो कट जाएगा, 40 में 4 का डिवाइड करेंगे तो ये 10 बार में जाएगा, तो कितने परसेंट की बढ़ोतरी हुई है, 10% की जो सेना आए हैं 40, इनका 10% हो जाएगा। यानी यहाँ पे आंसर जो होगा कि आ, सैनिकों में कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई है, तो 10% की वृद्धि हुई है। क्लियर। अब देखिए अगला आपका प्रश्न है कि एक छड़ बहत्तर सेंटीमीटर लंबा है या लंबा थी, ठीक है, यानी कोई छड़ है जो बहत्तर सेंटीमीटर लंबी छड़ थी, इसमें से आठ सेंटीमीटर काट कर खूंटी बना दी गई, तो छड़ अब कितने प्रतिशत छोटी हो गई है। यानी आपको यहाँ आठ सेंटीमीटर अगर काट दिया गया है तो आठ सेंटीमीटर बहत्तर सेंटीमीटर का कितना होगा, बस यही बताना है। यानी छड़ अब कितने प्रतिशत छोटी हो गई है, आप उस उस तरीके से ही बता सकते हो या पूरा भी बता सकते हो, दोनों मेथड भी लगा सकते हो। तो फ्रेंड्स ये सवाल बहुत ही महत्वपूर्ण है। सबसे पहले आप लिखेंगे कि जो छड़ की लंबाई कितनी है, बहत्तर सेंटीमीटर, इसमें से आठ सेंटीमीटर काटकर खूंटी बना दी गई है, तो छड़ अब कितने प्रतिशत छोटी हो गई है, ठीक है, यानी कितने प्रतिशत उसका छड़ को काट के अलग कर दिया गया है। तो फ्रेंड्स देखिए ये पूरा प्रोसेस लिख लेंगे प्रश्नानुसार। उसके बाद यहाँ आपको क्या करना है कि आ, आप इस तरीके से भी लगा सकते हो, बहत्तर में से आठ को भी घटा सकते हो, या फिर जैसे कि अगर हम बहत्तर में आठ को घटाएंगे तो कितना होगा, चौसठ, है ना, चौसठ होगा। तो अगर हम सिंपल अगर यहाँ अगर हम चौंसठ यानी बहत्तर में से चौंसठ का प्रतिशत निकालेंगे तो कितना होगा, तो सबसे पहले तो देखिए इसको निकालने के लिए आपका नीचे बहत्तर हो जाएगा, ठीक है, और चौंसठ हो जाएगा क्योंकि हम बहत्तर में से आठ को घटाए हैं तो चौंसठ हुआ है, और मल्टीप्लाई हंड्रेड, ठीक है। आठ से अगर हम काटेंगे तो ये आठ से नाइन बार में जाएगा और आठ से ये आठ बार में जाएगा। अब यहाँ से आठ सौ ठीक है, आठ सौ का मल्टीप्लाई सौ में कर देंगे तो आठ सौ और नीचे नौ। अब अगर हम भाग देंगे और आठ सौ में नौ का तो आपका जो आएगा वो आएगा एटी पॉइंट एट एट करके आता जाएगा। ठीक है, तो अब हम हमको मालूम चल गया कि हमारा जो छड़ है इसको काटने के बाद जो इसकी लंबाई है वो अट्ठासी दशमलव आठ है। तो सिंपल फ्रेंड्स, अगर आप सौ, क्योंकि पूरा कितना होता है सौ होता है, आप क्या करेंगे सौ में से अट्ठासी को घटा देंगे, दशमलव है तो आप घटा देंगे तो आपका आंसर आ जाएगा ग्यारह पॉइंट वन वन करके। लेकिन फ्रेंड देखिए इस तरीके से भी आप लगा सकते हो कि आठ परसेंट आठ सेंटीमीटर काट के छोटी कर दी गई है, तो बहत्तर में से कितना, तो बहत्तर में से आठ इंटू हंड्रेड, ठीक है, आठ से हम काटेंगे तो आठ से ये जाएगा नाइन बार में, आठ से जाएगा एक बार में, ठीक है। उसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पे सौ का मल्टीप्लाई नौ में करेंगे, तो अगर आप सौ का मल्टीप्लाई नौ में करेंगे तो ग्यारह पॉइंट एक एक करके ऐसे ही आएगा। उसके बाद आप अट्ठासी दशमलव आठ और ग्यारह दशमलव एक को जो पॉइंट में होता है उसको ऐड करेंगे तो हंड्रेड आ जाएगा। यहाँ पे पूछ रहा है बस यही कि छड़ अब कितने प्रतिशत छोटी हो गई है, तो उसमें से आपका जो प्रतिशत छोटी हुई है यानी ग्यारह दशमलव एक ग्यारह दशमलव एक परसेंट इसको खोटी बना दिया गया है। और अब जो छड़ की प्रतिशत अगर हम पूछे तो वो अट्ठासी दशमलव आठ प्रतिशत है। और छोटी की संख्या है, छोटी कितनी हो गई है तो ग्यारह दशमलव एक प्रतिशत छोटी हो गई है। तो फ्रेंड्स इस तरीके से आप लगा सकते हो, आप दोनों मेथड से भी लगा सकते हो। अब देखिए अगला आपका प्रश्न है कि एक दुकान में बारह सौ का कंबल, ठीक है, यानी एक कोई दुकान है उसमें बारह सौ का कंबल बीस परसेंट छूट देकर बे, बेचा गया, तो ज्ञात कीजिए कंबल कितने में बेचा गया। यानी आ, कोई दुकान है तो वो बारह सौ का कंबल है, ठीक है, आपने दुकान पे गए जाते भी होंगे तो होता है ना कि बीस परसेंट का छूट, दस परसेंट का छूट, इतना रुपीज है लेकिन इस पे दस परसेंट का छूट मिलेगा, तो ये आप सभी को पता होना चाहिए, ये बेसिक नॉलेज है। तो देखिए एक दुकान में बारह सौ का कंबल जिसपे बीस परसेंट का छूट देकर बेचा गया, तो ज्ञात कीजिए कि कंबल कितने में बेचा गया। बहुत ईजी है और बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो बारह सौ का बीस परसेंट, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, यानी बारह सौ का बीस परसेंट कितना है, है ना, ये निकालेंगे। तो बारह सौ का, यहाँ बारह सौ, बारह सौ का, का मतलब इंटू बीस परसेंट हटेगा, नीचे हंड्रेड, जीरो से जीरो कट जाएगा। बारह का मल्टीप्लाई टू में करेंगे तो ट्वेंटी फोर और ज़ीरो। तो बारह सौ का बीस परसेंट जो है वो दो सौ चालीस है, यानी बारह सौ का जो एक कंबल था उसमें से दो सौ चालीस रुपए कम कर दिया गया, छूट कर दिया गया, ठीक है। तो अब जो दो सौ चालीस छूट देकर बेचा जा रहा है तो बारह सौ में से हम क्या करेंगे, दो सौ चालीस को घटा देंगे, हमारा आ जाएगा आंसर। ज़ीरो में से ज़ीरो जाएगा ज़ीरो, दस में से चार जाएगा छः, ठीक है, ग्यारह में से दो जाएगा तो आपका ग्यारह में से दो जाएगा तो यहाँ पे होगा नाइन, यानी नौ सौ साठ। क्या हमारा नौ सौ साठ सही है? तो एक बार हम क्या कर लेते हैं, नौ सौ साठ को नौ सौ साठ को दो सौ चालीस में ऐड कर लेते हैं, ज़ीरो हो जाएगा, छः चार दस होता है, हासिल एक, नौ दो ग्यारह, एक बारह, बिल्कुल सही हमारा बारह सौ आ गया। यानी अब जो उस कंबल का मूल्य है वो कितना है, तो नौ सौ साठ रुपए में बेचा जा रहा है, यानी दो सौ चालीस छूट कर दिया गया और अब जो उस कंबल का मूल्य है वो नौ सौ साठ है, ठीक है। अब देखिए लास्ट आज का प्रश्न है कि एक कक्षा में साठ विद्यार्थी थे, ठीक है, कोई क्लास है उसमें साठ विद्यार्थी हैं, उसमें से साठ परसेंट विद्यार्थी जो है वो फर्स्ट डिवीजन आए हैं, प्रथम श्रेणी, बीस परसेंट ऐसे हैं जो द्वितीय श्रेणी आए हैं, और सीएस यानी सीएस कितना, तो फिर बीसी होगा, ठीक है। तो ये बताना है कि सीएस विद्यार्थी तृतीय श्रेणी में आए हैं तो प्रथम, द्वितीय तथा तृतीय श्रेणी में उत्तीर्ण विद्यार्थियों की अलग अलग संख्या लिखिए। ऐसा प्रश्न बार बार एग्जाम में है और बहुत ही अच्छा ये प्रश्न है। तो देखिए एक कक्षा में साठ विद्यार्थी थे, उसमें से साठ परसेंट विद्यार्थी प्रथम श्रेणी में, बीस परसेंट विद्यार्थी द्वितीय श्रेणी में तथा शेष विद्यार्थी तृतीय श्रेणी में है। तो उत्तीर्ण उत्तीर्ण हुए हैं तो प्रथम और द्वितीय तृतीय की संख्या लिखना है, यानी साठ में से कितने विद्यार्थी प्रथम में आए हैं, साठ में से कितने विद्यार्थी जो द्वितीय में आए हैं, साठ में से कितने विद्यार्थी है जो तृतीय में आए हैं। तो देखिए इसको कैसे लगाएंगे, यहाँ कह रहा है कि साठ में से साठ परसेंट ऐसे विद्यार्थी हैं जो क्या हैं, प्रथम श्रेणी यानी फर्स्ट डिवीजन पाए हैं। यानी हम क्या करेंगे, साठ का इसका जो मेथड होता है पहला, आप इस तरीके से कॉपी में लिखेंगे। सबसे पहले तो आप प्रश्नानुसार लिखेंगे कि ठीक है। तो जैसे कि सबसे पहले पहला आपका क्या है कि एक कक्षा में साठ विद्यार्थी थे, तो साठ इंटू साठ परसेंट है तो साठ परसेंट हटेगा तो नीचे हंड्रेड और जीरो से जीरो कट और यहाँ पे आपका थर्टी सिक्स, यानी आपका जो प्रथम श्रेणी यानी फर्स्ट डिवीजन जो पाए हैं साठ में से उनकी संख्या कितनी है, छत्तीस है। उसके बाद जो दूसरा है कि जो द्वितीय श्रेणी यानी सेकंड डिवीजन पाए हैं उनकी संख्या कितनी है, तो साठ गुणे बीस बटे में हंड्रेड, जीरो से जीरो कट जाएगा, छः का मल्टीप्लाई दो में करेंगे तो यहाँ पे आपका बारह आएगा। उसी प्रकार उसी प्रकार आपका एक और है, ठीक है, यानी आपका है साठ में से जो तृतीय श्रेणी यानी साठ इंटू आपका बीस परसेंट, साठ परसेंट, छः और दो कितना होता है तो आठ हो जाता है, अस्सी परसेंट ऐसे ही हो जाता है, अस्सी नब्बे सौ यानी बीस परसेंट शेष बच गए। और उसके बाद यहाँ पे हंड्रेड, जीरो से जीरो कट जाएगा, छः का मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका यहाँ पे बारह आ जाएगा। यानी एक तो प्रथम श्रेणी जो पाए हैं उनकी संख्या कितनी है, थर्टी सिक्स, ठीक है, और उसके बाद जो द्वितीय श्रेणी पाए हैं उनका बारह, फिर तृतीय श्रेणी में बारह। क्या हमारा ये आंसर साठ श्रेणी आता है, साठ छात्रों की संख्या है या नहीं, इसको हम जांचते हैं। छः चार कितना होता है, तो छः चार कितना होता है दस, दस का जीरो हासिल एक, तीन चार पाँच छः, तो आपका साठ आ गया। यानी साठ में से छत्तीस ऐसे विद्यार्थी हैं जो फर्स्ट, साठ में से ऐसे विद्यार्थी हैं जो ट्वेल्व, साठ में से ऐसे साठ में से ऐसे विद्यार्थी हैं जो ट्वेल्व यानी सेकंड सेकंड डिवीजन है, और साठ में से ऐसे बारह विद्यार्थी हैं जो थर्ड डिवीजन पाए हैं। तो फ्रेंड इस तरीके से केवल संख्या बताना है, तो आप सभी का आंसर बिल्कुल आसानी के साथ और बहुत ही आसानी के साथ समझ में आ गया होगा। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ से इकाई एट शुरू हो जाता है। अवर्गीकृत आंकड़ों का पिक्टोग्राफ, बार ग्राफ तथा पाई ग्राफ द्वारा निरूपण करना, तो इसको हम कल डिस्कस करेंगे। तो फ्रेंड्स आप सभी को प्रतिशत जो है वो बहुत ही आसानी के साथ समझ में आ गया होगा, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप इसको आसानी के साथ कर सकते हो। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही। हमने इस प्रतिशत को तीन पार्ट में डिस्कस किया है जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है, ठीक है फ्रेंड। तो आप अपना अच्छे से प्रिपरेशन करते रहिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने फ्रेंड्स मित्रों को शेयर कर दीजिए, ठीक है। मिलते हैं अगली क्लास में। Thanks for watching, take care and best of luck.